Hello friends, I am Sushma Kapoor. Welcome to my channel Sushma's kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ cheese Garlic Bread. सबको बहुत पसंद आती है, तो शुरू करें।
Cheese Garlic Bread बनाने के लिए फ्रेंड्स हम पहले 200 ग्राम Maida लेंगे, 10 से 12 कलियाँ लहसुन की, Butter, chillyflakes, oregano और Pasta Seasoning ली है मैंने, हरा धनिया एक कटोरी cheese और आधी कटोरी कॉर्न लिए हैं। और अब हम मैदे को पहले डो तैयार कर लेंगे मैदे का। इसके लिए मैंने 2 चम्मच दही डाली है, आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच मैंने Baking soda डाला है और 1 चम्मच Baking Powder. इसके साथ ही 2 चम्मच oil डाला है मोन के लिए, ताकि ये क्रिस्पी बने। और इन सबको मिलाकर थोड़े से oregano मिलाकर मैं अच्छे से डो तैयार कर लेंगे। डो हमारा ना ही बहुत सॉफ्ट होना चाहिए ना ही बहुत हार्ड। इसको अच्छे से रसा रसा कर हम डो तैयार करेंगे। लास्ट में हाथ में oil लगाकर इस पर रख देंगे हम, ताकि ये सूखे ना, Maida हमारा सूखे ना और फूल जाए अच्छे से। इसको हमने गीले कपड़े से ढककर 1 या 1.5 घंटे के लिए हम रेस्ट करने के लिए रख देंगे। ये देखिए हमारा डो इस तरह तैयार हो गया है और हम गीले कपड़े से इसको ढककर रख देंगे। तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। Butter और कॉर्न को मैंने अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। ये देखिए अब एक डेढ़ घंटे बाद मेरा डो अच्छे से तैयार हो गया है। इसको हम एक बार फिर से रसा लेंगे अच्छे से। जितना ज़्यादा हम इसको अच्छे से हथेली से रसाएंगे उतना ही ये फूला फूला बनेगा हमारा। Butter को मैंने थोड़ा मेल्ट कर लिया है ताकि ये इसको ऊपर लगाने में आसानी हो। अब इसकी हम बड़ी सी लोई लेंगे, ज़्यादा छोटी नहीं लेनी है क्योंकि पतला नहीं बेलना हमें इसे। इसको हम बेल लेंगे। अगर आपका Maida चिपक रहा है चकले से तो आप थोड़ा-थोड़ा सूखा Maida लगाकर इसे बेल लीजिए। इसको इक्वल बेलते हुए हम फैला लेंगे। और ये देखिए, इसकी मोटाई इतनी रखनी है हमें, बहुत पतला नहीं करना है। अब इसके हाफ एरिया में हम Butter का स्प्रेड करते हुए अच्छे से लगा लेंगे। और इसके ऊपर अब हम oregano, सीजनिंग, chillyflakes और sweetcorn, Butter सब अच्छे से फैला लेंगे। ये किनारे छोड़ते हुए मुझे फैलाना है क्योंकि हम उसको बाद में पेस्ट करेंगे। और इसके ऊपर बहुत सारा cheese लगाएंगे। cheese का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, इसलिए cheese को हम ऊपर अच्छे से भर देंगे। ये देखिए, अच्छे से भर दिया है। और अब हम इसको फोल्ड करते हुए अच्छे से पेस्ट कर देंगे। ये देखिए, दोनों हाथ इसको दबाते हुए हम दोनों किनारे अच्छे से दबाते हुए पेस्ट कर देंगे। अगर आपको लग रहा है कि कहीं से फट रहा, फटने वाला है तो आप इसको फोल्ड भी कर सकते हैं गुजिया की तरह। अब इसके ऊपर चाकू से छोटे-छोटे कट के निशान लगा देंगे। कट के निशान पूरे आर पार नहीं होने चाहिए, सिर्फ ऊपर ऊपर हमें करने हैं। अब इसके ऊपर फिर से Butter लगाएंगे। Butter अच्छे से इसको लगा देंगे ताकि हमारा क्रिस्पी तैयार हो। साइड से ऊपर से इसके ऊपर फिर से सीजनिंग कर देंगे हम, chillyflakes, oregano लगाकर। और हरा धनिया हम ऊपर लगाएंगे इसके। हरा धनिया लगाकर इसको बेकिंग ट्रे में रख देंगे, जो मैंने पहले से ग्रीस करके रखी हुई है। बेकिंग ट्रे में आप Butter भी लगा सकते हैं और आप घी भी लगा सकते हैं। इसी तरह मैं दूसरा भी तैयार कर लूँगी। 200 ग्राम में 2 से 3 हमारे garlicbread तैयार हो जाते हैं। सेम प्रोसीजर से अब दूसरा भी मैंने garlicbread तैयार करने करा है। हाफ एन एरिया में मैं इसको स्प्रेड कर लूँगी और इस पर oregano, cheese flakes, chilly flakes, cheese अच्छे से भरकर ऊपर से भी Butter लगाकर सीजनिंग कर कर हरा धनिया लगाकर हम इसे भी तैयार कर लेंगे सेम प्रोसीजर से। और जैसे हमारा तैयार हो जाता है दोनों को बेकिंग ट्रे में रख देंगे। इतने हम microwave को 8 से 10 मिनट के लिए प्री हीट कर लेते हैं। प्री हीट करने के बाद इसे भी हम बेकिंग ट्रे में रखेंगे और microwave में सिकने के लिए रख देंगे, बेक होने के लिए। बेक होने में पंद्रह से बीस मिनट आराम से लग जाते हैं इसे। पंद्रह बीस मिनट बाद ये देखिए मेरे cheese Garlic Bread एकदम तैयार है और ये बहुत अच्छे से क्रिस्प हुई है, बहुत अच्छा टेक्सचर आया है इसका। अब मैं कट करके भी आपको दिखाती हूँ। ये देखिए बहुत गर्म है अभी तो। ये हमारी cheese Garlic Bread बिल्कुल तैयार है। देखिए इसमें cheese भी अच्छे से मेल्ट हो गया है और अब ये खाने के लिए तैयार है। आप बनाइए और खिलाइए cheese Garlic Bread.